सो हेलो गाइस, तो आज की इस रिवीजन वाली क्लास में बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का मैं आपको रिवीजन कराऊंगा, मतलब सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको मिलेंगे, मजा आ जाएगा पढ़ के। तो चलो फिर स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट करे। तो इस प्रश्न में आपसे पूछ रहे हैं, ओला ने भारत का पहला एआई मॉडल ये किस नाम से लॉन्च किया? तो आंसर होगा कृत्रिम। और ये मॉडल ओपन एआई जो कि अमेरिकी कंपनी है उसका एक चैटबॉट है, चैट जीपीटी आप जानते हो, और गूगल का जो बार्ड है उसको टक्कर देगा। ये 22 भारतीय भाषाओं को समझ सकता है और हिंदी, तेलुगु, मराठी जैसी 10 भाषाओं में टेक्स्ट तैयार कर सकता है। आप कह सकते हो इसे भारत के पहले फुल स्टैक एआई के रूप में कैटेगराइज किया गया है। अच्छा, मुझे एक प्रश्न का उत्तर दो, अभी किस डिक्शनरी ने एआई को अपना 2023 का वर्ड ऑफ द ईयर चुना था? बताओ देखिए किस किस को पता है। और शायद मैं आपको बता दूं, जब हमने ये रिवीजन वाली क्लास स्टार्ट की थी अभी, उसमें पहला क्वेश्चन ही मैंने आपको शायद वही कराया था जहां तक मुझे ध्यान है, मतलब मैं करा चुका हूं, बात यह है। अब आपको बताना है इसका उत्तर क्या है। फिर आपसे पूछ रहे हैं अभी किसे International Institute for the Unification of Private Law की गवर्निंग काउंसिल के रूप में चुना गया, तो आंसर होगा उमा शेखर को। तो उमा शेखर ये पहली भारतीय महिला बन गई हैं जिनका चुनाव International Institute for the Unification of Private Law की गवर्निंग काउंसिल के लिए किया गया है। तो इसकी गवर्निंग काउंसिल में चुनी जाने वाली ये पहली भारतीय महिला है, तो प्रश्न इंपॉर्टेंट है। और वैसे ये है क्या? तो ये एक स्वतंत्र अंतर सरकारी संगठन है जो विश्व स्तर पर वाणिज्यिक कानून में एक रूपता को बढ़ावा देने पर केंद्रित है। इसका मुख्यालय आपको मिलेगा रोम, इटली में। फिर आपसे पूछ रहे हैं अभी दिसंबर 2023 में ओमान के सुल्तान ये भारत की 3 दिनों की यात्रा पर आए थे, नाम बताओ। सीधा सा प्रश्न है, हेतम बिन तारिक इनका नाम है। और ओमान की कैपिटल क्या होती है? मस्कट होती है। करेंसी है ओमानी रियाल। ओमान के साथ हम 3 तरह की मिलिट्री एक्सरसाइज करते हैं, अल नगाह या नजाह भी आप बोल दो, ये एक सैन्य अभ्यास है। नसीम अल बहर ये नौसैनिक अभ्यास हम करते हैं। और एक ईस्टर्न ब्रिज एक्सरसाइज हमने इसके साथ किया था जो कि एक वायुसेना अभ्यास है, ये भी ध्यान रखना। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, गुजरात के किस एयरपोर्ट को अभी इंटरनेशनल एयरपोर्ट का दर्जा मिल गया? बड़ा सीधा सा प्रश्न है, सूरत इसका आंसर होगा। सूरत एयरपोर्ट को अब इंटरनेशनल एयरपोर्ट का दर्जा मिल गया। और पहली जो इंटरनेशनल फ्लाइट यहाँ पे शुरू की गई वो किसने की थी? एयर इंडिया ने। सूरत जिसे डायमंड सिटी भी बोलते हैं, और अभी याद होगा सूरत डायमंड बोर्स बिल्डिंग ये दुनिया की सबसे बड़े कार्यालय भवन बन गई है, जिसका मोदी जी ने अभी उद्घाटन किया। फिर बताओ अभी रॉयल सोसाइटी ऑफ केमिस्ट्री द्वारा शिक्षा के लिए न्यू होम पुरस्कार प्राप्त करने के लिए किसे चुना गया? तो आंसर होगा सविता लॉडेस को। तो Homi Bhabha centre for science education की प्रोफेसर हैं सविता लॉडेस, जिनको रॉयल सोसाइटी के द्वारा शिक्षा के लिए न्यू होम पुरस्कार से सम्मानित किया गया। फिर आपसे पूछ रहे हैं अभी किस देश के शासक शेख नवाफ अल अहमद अल सबा का निधन हो गया? तो आंसर होगा कुवैत। कुवैत जिसकी कैपिटल होती है कुवैत सिटी, करेंसी है कुवैती दिनार।
अगला प्रश्न क्या है कि भारतीय वायुसेना ने समर वायु रक्षा मिसाइल प्रणाली का भी सफल परीक्षण ये कहाँ पे किया? आंध्र प्रदेश में। समर का मतलब होता है surface to air missile for assured retaliation. तो मैं आपको बता दूं, ये बात है 17 दिसंबर 2023 की, जब हमारी भारतीय वायुसेना ने एक एक्सरसाइज किया था अस्त्र शक्ति 2023 नाम से। और कहाँ पे किया था ये एक्सरसाइज, एक तो यही प्रश्न बन जाएगा। तो जो एयरफोर्स स्टेशन है सूर्यलंका आंध्र प्रदेश में, वहां पे। और इसी एक्सरसाइज के समय भारतीय वायुसेना ने इस एयर डिफेंस सिस्टम का पहली बार सफल परीक्षण किया, जिसका नाम है समर। इससे हम क्या कर सकते हैं, इस एयर डिफेंस सिस्टम से 2.5 मैक की स्पीड वाली जो मिसाइलें होती है उस तक को हम नष्ट कर सकते हैं। 1 मैक मतलब होता है साउंड की स्पीड, दुगना कर दोगे 2 मैक मतलब साउंड की स्पीड का दो गुना, और 2.5 मतलब साउंड की स्पीड का ढाई गुना। तो इस स्पीड से अगर कोई मिसाइल आ रही होगी तो उसको हम इससे कर सकते हैं। और इस समर एयर डिफेंस सिस्टम को किसने बनाया ये भी याद रखना, वायुसेना की मेंटेनेंस कमांड है सेवन बी आर डी यूनिट उसने। और इस समर एयर डिफेंस सिस्टम को किसने बनाया ये भी याद रखना, वायुसेना की मेंटेनेंस कमांड की सेवन बी आर डी यूनिट है उसी ने। और एक और पॉइंट मैंने आपको बताया था कि यहीं पे या इसी के साथ अभी भारतीय वायुसेना ने आकाश एयर डिफेंस सिस्टम से अभी सिंगल फायरिंग से एक साथ चार लक्ष्यों को तबाह कर दिया था, और ऐसा करने वाला भारत पहला देश बन गया दुनिया का। यानी कि एक ही फायरिंग में या एक ही शॉट में हमने चार टारगेट को नष्ट कर दिया, ऐसा करने वाला भारत पहला देश बना। और ये जो आकाश मिसाइल है ये सरफेस टू एयर मिसाइल है, इसको डीआरडीओ ने तैयार किया, इसकी रेंज 25 किलोमीटर है। फिर आपसे पूछ रहे हैं अंतर्राष्ट्रीय प्रवासी दिवस कब मनाया गया, तो आंसर होगा 18 दिसंबर को। इंटरनेशनल माइग्रेंट्स डे बोलते हैं इसको। थीम है एक्ट टुडे। फिर आपसे पूछ रहे हैं अभी किसने पहली बार अंडर 19 एशिया कप 2023 को जीता, तो आंसर होगा बांग्लादेश। तो यहाँ हम बात कर रहे हैं अंडर 19 एशिया कप 2023 की, जो हुआ था यूनाइटेड अरब अमीरात में। बांग्लादेश ने इसको जीत लिया, पहली बार जीता बांग्लादेश ने, और उप विजेता रहा यूनाइटेड अरब अमीरात। अच्छा, वैसे आपको याद आएगा अभी पुरुषों का जो एशिया कप 2023 हुआ था, जो कि सीनियर एशिया कप है, सोलहवां संस्करण हुआ था अभी 2023 में पाकिस्तान और श्रीलंका में, उसको भारत ने जीता था, श्रीलंका को हराया था। और महिलाओं का जो एशिया कप हुआ था, जिसे women's emerging team Asia cup 2023 बोला हमने, ये हांगकांग में हुआ था और उसको भारत ने ही जीता था, बांग्लादेश को हराया था उसमें हमने। फिर आपसे पूछ रहे हैं विजय हजारे ट्रॉफी 2023-24 का खिताब किसने जीता, तो आंसर होगा हरियाणा ने। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मार्क करना है इसे। इसका फाइनल अभी गुजरात के राजकोट में जो सौराष्ट्र क्रिकेट स्टेडियम में वहां खेला गया था, हरियाणा ने जीत लिया इसको, पहली बार जीता। और हरियाणा ने किसे हराया? राजस्थान को। और इसमें प्लेयर ऑफ द मैच और प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट रहे थे सुमित कुमार, ये हरियाणा के हैं।
फिर अगला प्रश्न है, अभी दिसंबर 2023 में ही अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव का आयोजन कहाँ पे हुआ? हरियाणा में। और हमारे जो वाइस प्रेसिडेंट हैं जगदीप धनखड़ जी, उन्होंने कुरुक्षेत्र हरियाणा में ये अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव का उद्घाटन किया था, जिसकी थीम थी वसुधैव कुटुंबकम श्रीमद् भगवद गीता और वैश्विक एकता। और इसमें पार्टनर स्टेट भी याद रखना, ये असम रहा। और एक और पॉइंट मैं आपको बता दूं कि वैसे तो हर साल ये अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव यहीं पे होता है कुरुक्षेत्र हरियाणा में, लेकिन 2019 से हम इसे विदेशों में भी इसका आयोजन करते हैं। तो 2019 में ये त्यौहार देश के बाहर पहली बार हमने मॉरिशस और लंदन में मनाया था। अभी 2023 में भी हमने इसको विदेश में मनाया था, कहाँ पे? ऑस्ट्रेलिया में। और अब याद रखना 2024 में अमेरिका में इस महोत्सव का आयोजन किया जाएगा। फिर अगला प्रश्न क्या है, पहली बार आयोजित खेलो इंडिया पैरा गेम्स में टॉप पर कौन रहा? तो आंसर होगा इसमें भी हरियाणा। तो खेलो इंडिया पैरा गेम्स 2023 पहली बार ये हुआ, पहला एडिशन था। और इसका मैस्कॉट याद रखना है उज्ज्वला, जो कि रिप्रेजेंट करता है गौरैया चिड़िया को। नई दिल्ली में ये हुआ था। इसमें टॉप पे हरियाणा रहा, सेकंड पे उत्तर प्रदेश और तीसरे पे रहा तमिलनाडु। फिर अगला प्रश्न है, अभी मोदी जी ने तमिल संगम के दूसरे चरण का उद्घाटन कहाँ पे किया? तो जहां पे पहला चरण हुआ था तमिल संगम का, वहीं पे यानी कि वाराणसी में। फिर आपसे पूछ रहे हैं अभी किस खिलाड़ी ने इंटरनेशनल टेनिस फेडरेशन विश्व चैंपियन पुरस्कार 2023 जीता? तो आंसर होगा नोवाक जोकोविच और आर्यना सबालेंका ने। तो पुरुषों में तो ये मिला नोवाक जोकोविच को, ये सर्बिया के टेनिस प्लेयर हैं, आठवीं बार इन्होंने ये पुरस्कार जीता है। जबकि महिलाओं में ये पुरस्कार मिला आर्यना सबालेंका को, जो कि बेलारूस की टेनिस प्लेयर है, इन्हें तो ये पहली बार मिला है ये पुरस्कार। वैसे आपको याद होगा टेनिस से कि 2023 में जो चार ग्रैंड स्लैम हुए थे, वैसे हर साल चार ही होते हैं, लेकिन 2023 में मैं पर्टिकुलर बात कर रहा हूँ क्योंकि उसमें से तीन तो नोवाक जोकोविच ने ही जीते थे मेंस सिंगल टाइटल। कौन कौन से? ऑस्ट्रेलियन ओपन, फ्रेंच ओपन और यूएस ओपन। अब विंबलडन ओपन आपको बताना है वो किसने जीता था और वो किस देश के टेनिस प्लेयर है। वैसे पहले भी मैं ये प्रश्न आपसे पूछ चुका हूँ और बता भी चुका हूँ उत्तर, अब आपसे पूछ रहा हूँ उत्तर, अब आप बताओ। और एक और याद रखना प्रश्न कि अभी लिएंडर पेस और Vijay Amritraj tennis hall of fame में शामिल होने वाले पहले पुरुष एशियाई ये बन गए हैं। अगला प्रश्न देखते हैं। फिर आपसे पूछ रहे हैं क्या प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहां पर दुनिया के सबसे बड़े योगा सेंटर जिसका नाम है स्वर्वेद महामंदिर का उद्घाटन किया? तो आंसर इसका होगा वाराणसी में। और वाराणसी में भी कहा, वाराणसी के उमराह में ये दुनिया का सबसे बड़ा मेडिटेशन सेंटर है जिसका उद्घाटन किया मोदी जी ने। नाम है स्वर्वेद महामंदिर। मतलब मंदिर से ऐसा मत समझना इसमें किसी देवी देवता की मूर्ति होगी, नहीं। इस मंदिर में पूजा की जगह ब्रह्म ज्ञान की प्राप्ति के लिए योग साधना की जाएगी। और यहीं पे मोदी जी ने संत सदाफल महाराज जी की 135 फुट ऊंची प्रतिमा का भी अनावरण किया। तो ये सात मंजिला मंदिर है और दुनिया का सबसे बड़ा मेडिटेशन सेंटर है, ये याद रखना। और योग से आपको याद आएगा, एक तो योगा दिवस याद आएगा, 21 जून को मनाते हैं, लेकिन एक प्रश्न और याद आएगा कि भारत के बाहर पहली योग यूनिवर्सिटी कहाँ बनी है? अमेरिका में, जिसका नाम स्वामी विवेकानंद जी के नाम पे रखा गया है, ये याद रखना।
फिर आपसे पूछ रहे हैं अभी वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट आई, उसके अनुसार 2023 में दुनिया में प्रेक्षण का सबसे बड़ा प्राप्तकर्ता कौन सा देश है? तो आंसर होगा भारत। प्रेक्षण मतलब होता है रेमिटेंस। रेमिटेंस मैं आपको समझा चुका हूँ कई बार, जैसे कि आप बाहर जाते हो, बाहर आपकी नौकरी लग गई अमेरिका में, वहाँ से खूब भर भर के पैसा कमाते हो और आपके घर वाले तो यहीं रहते हैं भारत में, तो उनको यहाँ पे घर में आप पैसा भेजते हो। तो पैसा किस फॉर्म में भारत को भेज रहे हो आप? डॉलर के रूप में। तो इसी तरह से आपकी तरह बहुत सारे भारतीय हैं जो अलग अलग देशों में जाकर के पैसा कमा रहे हैं और फिर यहाँ भारत में भेज रहे हैं। तो दूसरे देशों से जो पैसा आ रहा है भारत के पास, वही प्रेक्षण है, रेमिटेंस कहलाता है। तो रेमिटेंस प्राप्त करने वाला सबसे ज़्यादा, या यूं कहूँ तो सबसे ज़्यादा प्रेक्षण प्राप्त करने के मामले में 2023 में भारत नंबर वन है फिर से, दूसरे स्थान पे मैक्सिको और तीसरे पे चाइना है। फिर अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो के द्वारा जारी आंकड़ों के अनुसार खाद्य पदार्थों में मिलावट के मामले में भारत में पहले स्थान पर कौन है? तो आंसर होगा हैदराबाद है। और अभी नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो की एक रिपोर्ट और आई थी, उसमें बताया था कि 2022 में महिलाओं के खिलाफ होने वाले अपराधों के मामले में टॉप पर शहरों की बात करोगे तो दिल्ली है और राज्यों की बात करोगे तो उत्तर प्रदेश है। और सबसे सुरक्षित शहर बताया था कोलकाता को, ये भी याद रखना। फिर आपसे पूछ रहे हैं अभी F I H men's junior hockey world cup 2023 का खिताब जीता किसने? जर्मनी ने। यहाँ हम बात कर रहे हैं men's junior hockey world cup 2023 की, जो हुआ था मलेशिया में और जर्मनी ने जीत लिया फ्रांस को हरा करके। इसी तरह से याद रखना अभी पांचवा F I H women's junior world cup 2023 हुआ था, इसको नीदरलैंड ने जीता है अर्जेंटीना को हरा करके। तो मेंस वाला भी बता दिया, वुमेन्स वाला भी बता दिया, दोनों याद रखना। फिर आपसे पूछ रहे हैं अभी छब्बीसवां वर्ल्ड वुमेन्स हैंडबॉल चैंपियनशिप 2023 का खिताब किसने जीता? तो आंसर होगा फ्रांस ने। तो हम बात कर रहे हैं वर्ल्ड वुमेन्स हैंडबॉल चैंपियनशिप 2023 की, इस बार ये इसका छब्बीसवां संस्करण था। ये तीन देशों में हुआ था वैसे तो, डेनमार्क, नॉर्वे और स्वीडन में, लेकिन बात करें इसको जीता किसने तो फ्रांस ने जीत लिया है। किसे हराया या उपविजेता कौन है? तो नॉर्वे है। फिर इस प्रश्न में आपसे पूछ रहे अभी मिस्र के यानी कि इजिप्ट के राष्ट्रपति फिर से कौन बन गए? तो आंसर होगा अब्दुल फतेह अल सीसी। अभी तक यही थे और फिर से यही यहाँ के राष्ट्रपति बन गए। कह सकते हो लगातार तीसरी बार ये राष्ट्रपति बने हैं यहाँ के, अब्दुल फतेह अल सीसी। मिस्र यानी कि इजिप्ट, इसके कैपिटल कायरा है और करेंसी चलती है इजिप्टियन पाउंड। अच्छा, हमने पढ़ा था अभी कि इजिप्ट का एक सैटेलाइट है, उसको चाइना ने लॉन्च किया था। अभी रिवीजन वाली क्लास में भी हम पढ़ चुके हैं इस प्रश्न को। बताओ उस सैटेलाइट का नाम क्या है? तो गाइज ये थी आज की आपकी रिवीजन वाली क्लास। कैसी लगी आपको क्लास कमेंट करके जरूर बताना।